कोरोना काल के बावजूद डेडीकेटेड फ्रेट कॉरिडोर पर जबरदस्त तरीके से काम चल रहा है। एक ऐसा ही काम दादरी के पास में Yamuna पुल पर हो रहा है। ये जगह पड़ती है Dalelpur. आइए हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके का काम हो रहा है। यहाँ पर गूगल मैप के जरिए आप देख सकते हैं, ये पुराना मैप है जिसमें दिखाया गया है कि किस जगह पर ये काम हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पर जो काम हो रहा है उसको हम कह सकते हैं कि ये एक पुल बनाया जा रहा है। उस पुल को Yamuna से पार कराया जाएगा। ये देखिए किस तरीके से एक बड़े स्ट्रेच में काम चल रहा है। और ये जगह अगर हम इसकी बात करें तो ये सोहना से जुड़ेगी, यानी ये ट्रैक सीधा सीधा दादरी जा रहा है। लेकिन ये काम अब आगे बढ़ चुका है। जो ये जगह आप यहां पर देख रहे हैं, ये पूरी जगह यहां पर पिलर्स खड़े हो चुके हैं और यहां पर एक जबरदस्त पुल बनाया जा रहा है। ये पुल डेडीकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के लिए है और यहां आप पिलर्स देख सकते हैं किस तरीके के पिलर्स हैं। और आइए अब हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके का काम चल रहा है, क्या हो रहा है। तो लेटेस्ट क्या चल रहा है, किस तरीके का पुल बन रहा है और Yamuna पर जो पुल बन रहा है उस पर रात दिन काम किया जा रहा है। हर दिन कोई ना कोई span रखा जाता है और उस काम को जल्द से जल्द पूरा करने की पूरी कोशिश की जा रही है। तो आइए देखते हैं ये वीडियो। यहाँ पर काम चल रहा है यमुना नदी पर एक पुल बनाने का। ये देखिए किस तरीके से एक पूरा का पूरा span रखा जा रहा है और ये अपने आप में जबरदस्त है। यमुना नदी पर ये पुल NOIDA के दलेलपुर गांव के पास में बन रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से भारी भरकम क्रेन का इस्तेमाल किया जा रहा है और एक एक गर्डर उठाकर रखा जा रहा है पूरी प्लानिंग के साथ। 22 गर्डर इस तरीके के रखे जाने हैं जिससे ये पुल तैयार हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर हम जो आपको दिखा रहे हैं ये चौदहवां गर्डर है और इस तरीके से ये पूरा पुल पूरा किया जाना है। यहाँ पर डबल लाइन पड़नी है, यानी डेडीकेटेड फ्रेट कॉरिडोर की डबल लाइन पड़नी है और ये लाइन दादरी से सोहना को जोड़ती है, यानी ईस्टर्न डेडीकेटेड फ्रेट कॉरिडोर और वेस्टर्न डेडीकेटेड फ्रेट कॉरिडोर दोनों को लिंक करने का काम ये लाइन करेगी। और कोरोना काल के बावजूद यहाँ पर तमाम प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए ये पुल बनाया जा रहा है। और ये काम बड़ा धीमे धीमे किया जाता है क्योंकि ये काम आसान नहीं है, क्योंकि एक भी गलती आपके लिए भारी पड़ जाएगी। और ये पुल 22 गर्डर का पुल होना है जिसमें से 14 गर्डर पड़ चुके हैं, यानी आधे से ज़्यादा काम हो चुका है।
कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि ये पुल जल्द ही पूरा हो जाएगा। ये देखिए किस तरीके का गर्डर है और इसको पूरी तरीके से पहले से डिज़ाइन करके बनाकर साइट पर लाया जाता है और वहाँ से भारी भरकम क्रेन, बड़ी-बड़ी क्रेनें होती हैं जो एक साथ इसको उठाती हैं और उनकी पहले से ही प्लानिंग की जाती है और उस प्लानिंग के बाद उसको गर्डर को उठाया जाता है और रखा जाता है। तो पिलर पहले से खड़े हो चुके हैं, उन पर अब गर्डर रखने का काम है। यहाँ पर ये काम काफ़ी टेक्निकल है, सारे कैलकुलेशन पहले ही कर लिए जाते हैं क्योंकि बाद में गलती की कोई गुंजाइश नहीं होती है। ये पुल जल्दी ही कंप्लीट हो जाएगा। कहते हैं पुल जोड़ने का काम करता है। जी हाँ, ये पुल वेस्टर्न डेडीकेटेड फ्रेट कॉरिडोर और ईस्टर्न डेडीकेटेड फ्रेट कॉरिडोर दोनों को आपस में जोड़ेगा, तालमेल बिठाएगा। ये लाइन सोहना से दादरी जाएगी और दादरी से खुर्जा होते हुए हम कह सकते हैं भाऊपुर से आगे कानपुर, इलाहाबाद से होते हुए सीधा कोलकाता के पास जाएगी। तो सीधे सीधे कह सकते हैं कोलकाता पोर्ट से आने वाली चीज़ें दिल्ली आ पाएंगी, साथ ही साथ दिल्ली से या पंजाब से या आसपास के इलाकों से जो भारी भरकम सामान जाना है वो आसानी से, चाहे मुंबई हो या कोलकाता हो या गुजरात के तमाम बंदरगाह हो, वहाँ पर बड़ी तेज़ी से पहुँच सकेगा। और यहाँ ये काम रात दिन किया जा रहा है। ये लाइन डबल है, लेकिन एक तरफ फरीदाबाद है, दूसरी तरफ NOIDA है, यानी नदी बीच में बहती है, यमुना नदी। और इस लाइन से एक और लाइन जाएगी जो तुगलकाबाद आईसीडी जाएगी। तो हम कह सकते हैं तुगलकाबाद को भी जोड़ा जाएगा, वो सिंगल लाइन होगी। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं माल ढुलाई में क्रांति आने जा रही है, उसी का नमूना है ये। और इसको जल्द से जल्द पूरा किया जाना है, क्योंकि रेलवे बोर्ड की बात करें, Rail मंत्रालय की बात करें तो डेडलाइन दे दी गई है, दिसंबर 2021 तक डेडीकेटेड फ्रेट कॉरिडोर को हर हालत में पूरा कर लिया जाना है। तो उसमें कोई कोताही ना हो, लिहाजा डेडीकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के तमाम कंपनियां और तमाम लोग जो काम कर रहे हैं उनको निर्देश दे दिए गए हैं, हर हालत में काम पूरा होना है। और यहाँ देख सकते हैं उसी का ये नमूना है।